नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टोईटा मोटर्स की तरफ से आने वाली सबसे पोपुलर मल्टी परपज वेहिकल टोईटा इनुवा क्रश्टा के बारे में जी हां दोस्तों जैसे की कुछ लीक्स और अपडेट निकल के आ रहे हैं उससे लगता है की जल्द ही आने वाले टाइम टोईटा इनुवा क्रश्टा का नए अवतार नए डिजाइन के साथ देखने को मिलेगा जो की शानदार होगा तो उसी के बारे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तो वीडियो को इलाश तक बने रहे हैं और अगर दोस्तों हमारा वीडियो पसंद आए तो चैनल को सस्क्राइब जूर करना दोस्तों जैसे की आपको पता है जापानी कार मैनुफ्रेक्टरिंग कमणी टोयटा इनोवा को 15 एर्स कम्प्लीट हो गए हैं टोयटा ने अपनी सबसे ज़्यादा बिकने वाली MPV गाड़ी को आज से ठीक 15 साल पेले सं 2005 में लोंज किया था अभी इनोवा क्रिष्टा इंडिया में सबसे ज़्यादा बिकने वाली टोयटा मोडल है तो उसी को देखते वे टोयटा अब इनोवा के फ्रेश डिजाइन को लाने की त्यारी कर रही है तो सबसे पहले बात करते हैं इसके लुक वे डिजाइन की तो आने वाली नेक्स्ट जेनरेशन टोयटा इनोवा क्रिष्टा में आपको एकदम नया फ्रेश डिजाइन देखने को मिलेगा जिसमें अपडेटेट फुल अलेटी हैडलेम्स और रेडियेटर गिल्ड को थोड़ा अपडेट किया जाएगा और इसमें लगा नया फ्रेंट बंपर एक ब्रीफियर लुक देगा जो की शांदार होगा और लोको को अपनी तरफ अट्रेक्ट करेगा वहीं बेग प्रोफाइल पर भी आपको एक तम नया फ्रेश डिजाइन देखने को मिलेगा जिसमें अपडेटेट नया बंपर और टेल लेम्स होंगे दोस्तो अब बात करें इसके इंटीर और फीचर्स की तो आपको बता दें आने वाले नेक्स जनेरेशन इनवा क्रेश्टा में आपको फर्स्ट इन क्लास प्रीमियम इंटीर देखने को मिलेगा वहीं सामने की तरफ आपको एक नए डिजाइन का बड़ा सा इन्फोटेन्मेंट सिस्टम देखने को मिलेगा जो अन्डूड ओटो वे एपल कार प्ले को सपोर्ट करेगा इनवा क्रेश्टा में फर्स्ट इन सेग्मेंट जैसे कई नए फिचर्स भी इंक्लूड किया जाएंगे सेप्टी के मामले में भी नेक्स जनरेशन को अपडेट किया जाएगा दोस्तो अब बात करें इसके इंजन वे पावर के बारे में तो नए टियोटा इनवा करश्टा में अपडेडेड ट्रेडिशनल डीजल इंजन के बजाई एक हाइब्रीड सिस्टम देखने को मिल सकता है जो कि 6-speed manual और automatic gearbox के साथ लेंस होगी दोस्तो फाइनली बात करते हैं इसके price वेल launch date की तो आपको बता दे आने वाले नेक्स जनेशन इनवा करश्टा का price accepted एक्सोर मिन दिल्ली 16 लाग रुपी से 25 लाग रुपी तक जाएगा और इसे 2021 में launch किया जाएगा तो दोस्तो आने वाली नेक्स जनेशन इनवा करश्टा आपको कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताएं अगर दोस्तो वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जे वार्त वंदे मातरम